ज्ञान 24 में Suman Sharma का प्यार भरा नमस्कार आप सभी को। आज एक उपाय बताने जा रही हूँ जो आप लोगों के हर व्यवसाय के लिए, हर विश के लिए आपको काम आने वाला है। बहुत छोटा सा है। आप क्या करोगे, एक दालचीनी का टुकड़ा लोगे। दालचीनी के टुकड़े पे अपनी जो भी विश है, अभी तक तेजपत्ते पे लिखा है, ये अभी दालचीनी का करो। दालचीनी के टुकड़े पे ज़्यादातर पैसों के लिए है, मतलब मनी रिलेटेड जो भी इश्यूज़ हैं, आप जॉब के लिए लिख सकते हो, गवर्नमेंट जॉब के लिए इस पे लिख सकते हो, सिर्फ एक वर्ड, या तो जॉब लिख दो या गवर्नमेंट जॉब लिख दो। दाल दालचीनी का पूरा स्टिक लेना है आपको, टुकड़ा लेना है। उसके अंदर अंदर की तरफ जो कोमल सतह होती है, पीछे रुखड़ा होता है थोड़ा, ओके, उस तरफ नहीं, रफ वाले तरफ नहीं, जो अंदर का स, की सतह होती है जहाँ बिल्कुल कोमल है, वहाँ पे आपको या जॉब लिखिए या गवर्नमेंट जॉब लिखिए, या फिर अगर शादी से रिलेटेड है तो आप शादी लिखिए, सिंपल शादी, ठीक है। और इसके ऊपर जो भी विश लिखेंगे, हेल्थ लिख सकते हैं, अगर हेल्थ में बहुत दिक्कत आ रही है वो लिख सकते हैं, और काम में अगर कोई अड़चन आ रही है तो आप अपना बिजनेस लिख सकते हैं, नाम लिख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो भी विशेज़ हैं आपकी, कहीं भी कुछ ऐसा लग रहा है कि रुका हुआ है, आगे बढ़ ही नहीं रहा, ठीक है, आगे बढ़े, राइट, उन लोगों को उस काम से रिलेटेड, उस चीज़, उस विश से रिलेटेड एक वर्ड वहाँ पे लिख देना है। किस कलर के पेन से लिखोगे तो रेड कलर से, रेड कलर का स्केच पेन यूज़ करिए, बहुत आसानी से चल जाता है, ठीक है। रेड कलर के स्केच पेन से लिख दीजिए और फिर इस दालचीनी के टुकड़े को आपको आग में जला देना है। आप इसको गैस पे जला सकते हो, आप इसको मोमबत्ती जला के उसके अंदर जला सकते हो, ओके। ये क्या करेगा, ये आपके उस विश में आ रही जितनी भी रुकावटें हैं उनको दूर करेगा, ओके। आप ये वन टाइम करके भी छोड़ सकते हैं कि एक बार आपने ये उपाय कर लिया और इसके बाद छोड़ दिया। किस दिन ये उपाय करना है, आप इसको कोशिश कीजिए कि अगर ये उपाय आपने करना है तो आप या तो बृहस्पतिवार के दिन कल कर लो, और नहीं तो फिर बृहस्पति के बाद जो अगला दिन है शुक्रवार का, उस दिन कर लो, ठीक है। बृहस्पति और शुक्रवार को आप ये उपाय कर सकते हो। इसके अलावा अगर कोई दिन आपने वैसे है कि रैंडम हम किसी दिन में कर सकते हैं, आप कर सकते हो, ऐसा कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, लेकिन कुछ दिन ऐसे होते हैं जिस दिन कोई रिचुअल बहुत इफेक्टिव होता है, तो इफेक्ट वाइज अगर आप देखो तो बृहस्पतिवार और फ्राइडे है आपके लिए, ठीक है। तो ये दोनों दिनों में आपको इस दालचीनी पे अपनी अपनी विशेज़ लिख के इसको जला देना है, बिल्कुल कंप्लीटली बर्न कर देना है इसको। इसकी जो खुशबू होती है और दालचीनी की जो पावर्स हैं वो बहुत ज़्यादा है, तो इसको ऐसा मत सोचिएगा कि ऐसे लिखने से क्या कुछ होगा। आप लिख करके जला करके इसकी राख को क्या करना है, आप किसी भी मिट्टी में डाल दीजिए, पेड़ पौधों में डाल दीजिए, गमले में डाल दीजिए, बाहर मिट्टी में डाल दीजिए, मिट्टी में डाल दीजिए इसको, ठीक है। अगर जिन लोगों के पास, कुछ लोग ऐसे लिखते हैं कि हमारे तो घर के पास मिट्टी ही नहीं है, तो ऐसे लोग क्या कर सकते हैं, प्लीज़ पानी में घोलिए, पानी में घोल करके और फिर उस पानी को आप बाहर फेंकिए, अपने घर से बाहर। ओके, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। एंड येस, दालचीनी पे जब आप अपनी विश लिखेंगे किस समय करना है, अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में करते हैं तो बहुत अच्छा है। ब्रह्म मुहूर्त में नहा धो करके इस उपाय को करना है, ध्यान रखिएगा। ये उपाय ऐसा नहीं है कि आप उठे और जिस अवस्था में हैं आपने दालचीनी लिया और कर दिया। फ्रेशन अप होइए, दालचीनी को उठाइए, दालचीनी पे ये सारी चीज़ें लिखिए अपने विश से रिलेटेड। दालचीनी को एक बार देख करके अफर्मेशन भी दे सकते हैं तीन बार, जो भी आपकी विश लिखी है कि वो विश आपकी पूरी हो गई है और आप बहुत खुश हैं। आप यूनिवर्स को धन्यवाद दे सकते हैं, अपने इष्ट देवता को धन्यवाद दे सकते हैं, जिन भी देवी देवता में आपकी श्रद्धा है आप उनको धन्यवाद दे सकते हैं। और फिर दालचीनी को जला देंगे, पूरा जल जाए। ओके, बीच में कोई आपको टोक दे तो क्या करना है, आप ऐसे, इसलिए मैं ब्रह्म मुहूर्त बोल रही हूँ ताकि आपको कोई टोके नहीं, ठीक है। रात के टाइम अगर आपको करना है तो रात में आप नहीं, शाम के टाइम आप कर सकते हो इसको। शाम का मतलब है चार से छः सात के बीच तक आप कर सकते हो, ठीक है। तो शाम का टाइम कंसिडर करोगे आप इस रिचुअल के लिए, ठीक है। ये करने के बाद आप इसको, जो भी इसकी राख को आपने या मिट्टी में डाला, पानी में डाला, उसके बाद आप रिलैक्स रहेंगे, आप बिल्कुल इजी रहेंगे और आप बहुत परेशान नहीं होंगे कि हमने उपाय किया अभी तक कुछ हुआ नहीं। आप बस शांति से छोड़ दीजिए, इसके बाद इसका मिरेकल आप धीरे धीरे अपनी उस पर्टिकुलर विश में देखेंगे। अब अगर मान लीजिए कि आपकी एक से ज़्यादा विशेज़ हैं, बहुत से लोगों के क्वेश्चंस आते हैं कि हमारे एक से ज़्यादा विशेज़ है तो हम क्या करें। आपकी अगर एक से ज़्यादा विशेज़ हैं तो आप अलग अलग दालचीनी कंसिडर करोगे, ठीक है। अगर मान लीजिए आपकी तीन विशेज़ है तो आप तीन दालचीनी लोगे और तीनों पे अपनी विशेज़ लिख के, इसमें टाइम लगेगा, आपको तीनों के लिए अलग अलग अफर्मेशन बोलनी है और तीनों को जलाना है जब तक कि वो राख ना हो जाए, आपको वहीं पे रहना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो ये सब चीज़ें ज़रा ध्यान से करिएगा आप लोग, ठीक है। और इसको क्या हम बार बार कर सकते हैं, एक विश के मैनिफेस्ट होने के बाद फिर से कर सकते हैं? आप इसको आ, हर तीसरे दिन के बाद कर सकते हो, ठीक है। जैसे अगर आज आपने किया है तो फिर आज के बाद आप तीन दिन छोड़ दो, तीन दिन के बाद आप दोबारा से कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि बहुत सारी ब्लॉकेजेस हैं और मुझे और भी ज़्यादा हटाना है तो आप तब कर सकते हो इसको, ठीक है। ये आप लोगों को बहुत बहुत हेल्प करने वाला है, ये छोटा मोटा उपाय नहीं है, आप करके देखना। अगर पैसों से रिलेटेड आप करोगे तो उसमें तो इंस्टेंट आपको नजर आएगा, इंस्टेंट मिरेकल नजर आएगा। और बाकी विशेष के लिए करोगे उसमें भी आपको दिखेगा कि बहुत आसानी से चीज़ें अब ठीक हो रही हैं। सो ये उपाय करना है इस तरह से। और कुछ इम्पोर्टेंट uh, कुछ बताना है मुझे? सिंपल है बस, ज़्यादा कुछ है नहीं। पीरियड्स में कर सकते हो, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। और मॉर्निंग में ब्रह्म मुहूर्त में करो या इवनिंग में कर लो, ठीक है। सो प्लीज़ कीजिए और अपनी अपनी विशेज़ मैनिफेस्ट कीजिए। इसी के साथ विदा लेती हूँ, धन्यवाद।